नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel hashtag class ten पर। दोस्तों मैं हूं सूरज शर्मा और आज की इस वीडियो में हम लेकर के आए हैं exercise 78 Narration का exercise 78। यदि ऑक्सफोर्ड करेंट English Grammar आपके पास है तो दोस्तों ये सवाल आप लोगों से ज़रूर बनेगा और Narration का कोई भी सवाल क्यों ना हो आपसे ज़रूर बनेगा। तो चलिए देरी ना करते हुए इस वीडियो को शुरुआत करते हैं। बट उससे पहले यदि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस तरह का वीडियो रोज़ाना आप लोगों को देखने को मेरे चैनल पर मिलेगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। दोस्तों सवाल कुछ इस प्रकार से है। पहला सवाल है, he says I am your friend and you are my friend. ये सवाल है तो बनाएंगे कैसे, तो देखिएगा। ही सेज को दोस्तों या तो सेज रहने दीजिए या फिर टेल्स बना दीजिए, दोनों चलेगा। तो यहाँ पे मैं यहाँ पे सेज रहने देता हूँ, टेल्स भी बना सकते हैं, दोनों में से कोई एक। कॉमा के बदले यहाँ पे आपको रखना है that. आई होता है फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार, सब्जेक्ट में ही है तो यहाँ पे ही लेना है। आई के साथ एम लगा है तो ही के साथ लगेगा is. Your है दोस्तों सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार, तो ये ध्यान रखिए इसमें ऑब्जेक्ट नहीं है तो दैट से पहले आपको ऑब्जेक्ट रखना पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल आपने सही सुना, आपको ऑब्जेक्ट रखना पड़ेगा। तो यह क्या कीजिए, हमेशा यू ही रखिए ऑब्जेक्ट में, ठीक है। दैट से पहले हमेशा आपको यू रखना है तो आपको कहीं भी गलती नहीं होगा। यू के जगह पे आप कुछ भी रख सकते हैं, जैसे ही रख सकते हैं, सी रख सकते हैं, हिम रख सकते हैं, अस रख सकते हैं, लेकिन मैं कहूँगा आपको यू रखिए ताकि आपको गलती नहीं होगा। उसके बाद दोस्तों इस तरह के सवाल में आपको योर है तो योर का यहाँ पे योर ही रहेगा, ठीक है। अगर यहाँ पे हिम रहता तो दोस्तों योर बीच वाला है तो हिम का बीच वाला हिज होता है तो यहाँ पे हिज देते, ठीक है। अगर आप यू रखते हैं तो आपको चेंज नहीं करना पड़ेगा। उसके बाद फ्रेंड है तो दोस्तों फ्रेंड लिखेंगे, एंड है तो एंड का एंड नो चेंज। उसके बाद यू है दोस्तों, हाँ देखिए यू है सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार, तो दोस्तों ऑब्जेक्ट में आपने क्या रखा यू, तो यहाँ यू है तो यू ही रखना है, क्योंकि मैंने आपको एक ऐसा तरीका बताया है जिससे कि यू रखने से आपको कहीं कुछ चेंज नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। तो उसके बाद यू के साथ आर है तो आर ही रहेगा। माई होता है फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार, तो माई बीच वाला है तो दोस्तों ही का बीच वाला यहाँ पे आपको रखना है, हिज हो जाएगा, ठीक है। फ्रेंड है तो फ्रेंड नो चेंज, ठीक है। चलिए सेकंड क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
तो दोस्तों सेकंड क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा, सीता will say, तो यहाँ पे आपको लिखना है सीता विल है तो will, से का बना देना है यहाँ पे टेल, ठीक है। कॉमा के बदले आपको दैट का यूज़ करना है, कॉमा के बदले दैट का यूज़ करना है। एवरीथिंग तो दोस्तों कोई चेंज नहीं, एवरीथिंग है तो आपको एवरीथिंग ही रखना है, ठीक है। आई फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार, सब्जेक्ट में देख लीजिए यहाँ सीता है तो सीता के लिए लेंगे यहाँ पे दोस्तों सी, क्योंकि आई है शुरू वाला, और आई के साथ हैव लगा है तो सी के साथ दोस्तों हैज लगेगा, इज है तो इज का इज रहेगा। अब यहाँ देखिए दोस्तों योर्स है, यानी कि यू सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार, ऑब्जेक्ट तो यहाँ है ही नहीं, यानी कॉमा से पहले आपको ऑब्जेक्ट नहीं मिला दोस्तों, तो ऑब्जेक्ट आपको बनाते समय दैट से ठीक पहले रखना है, और क्या रखना है तो यू ही रखना है दोस्तों, ठीक है, यू रखना है कॉमा से, यानी दैट से ठीक पहले आपको यू रखना है इस तरह के सवाल में, क्योंकि यू सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार होता है तो ये हमें रखना है। तो यहाँ पे योर्स है तो यहाँ पे योर्स हो जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि सेकंड क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। अब चलिए थर्ड क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। थर्ड क्वेश्चन को बहुत ही गौर से देखिए, दिया हुआ है सी सेड, ये सेड वाला रूप है दोस्तों, तो सेड वाला की तरह काम करेगा। अगर आप लोग पार्ट वन से नहीं देखे हैं तो कुछ कुछ समझ में आपको नहीं आएगा, हो सकता है बहुत कुछ भी समझ में नहीं आए। अगर देखे हुए हैं तो ठीक है, नहीं देखे हैं तो ज़रूर देखिएगा, नहीं तो आपको नहीं बनेगा दोस्तों। देखिए सी है तो सी, सेड है तो दोस्तों सेड रहने दे सकते हैं या फिर आप टोल्ड बना सकते हैं। मैं यहाँ पे सेड रखता हूँ। अब यहाँ पे देखना है दोस्तों कि ऑब्जेक्ट नहीं है तो थोड़ा सा स्थान छोड़ देते हैं, पहले यू देख लेते हैं क्या यहाँ है, तो जी दोस्तों यू है, यानी यू सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार होता है। अगर यू है तो यहाँ पे आपको यू ऑब्जेक्ट में अपने मन से रख लेना है। कॉमा के बाद दैट रखना है, दैट से पहले जो होता है वह ऑब्जेक्ट होता है। आई फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार सी, तो यहाँ पे आपको रखना है सी। यहाँ वांटेड है दोस्तों, वांट का दूसरा रूप वांटेड, और ये याद रखिए कि जब भी आपको दूसरा रूप मिले तो आपको हमेशा हैड के साथ वर्ब थ्री लगाना है। ऐसा कब होगा? जब दोस्तों सेड वाला रूप रहेगा तब, ठीक है, ये ट्रिक है इसका। तो वांटेड वर्ब का दूसरा रूप है, तो यहाँ पे आपको हैड प्लस वर्ब थ्री बना देना है, क्योंकि वांटेड का भी तीसरा रूप वांटेड ही होता है। टू है तो टू रखना है, गिव है तो दोस्तों यहाँ पे गिव रखना है, और यू सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार कुछ भी हो, क्योंकि ऑब्जेक्ट में हमने यू ही रखा है तो जो यहाँ है वही रखना है, नो चेंज होगा दोस्तों यू। अब माई फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार माई बीच वाला है तो सी का बीच वाला रखना है, सी का बीच वाला हर होगा, H E R her, handkerchief यानी कि रूमाल होता है इसका मतलब, तो यहाँ पे आपको हैंडकरचीफ लगा देना है।
हैंडकर चीफ लगा देना है। देखिए दोस्तों आंसर हो गया। अब गौर से यहाँ पे देखिए, मैं आपको जो बता रहा हूँ चौथा सवाल में आपको गौर करने की बात है दोस्तों। We shall help you they said to Sita, तो पहले आपको ये रख लेना है, सवाल को सजा लीजिए। तो यहाँ लिखेंगे दे सेड टू सीता, ठीक है, सवाल को मैंने यहाँ रख लिया। उसके बाद यहाँ से रखना है दोस्तों, यहाँ है वी यानी कॉमा देना है, वी पहले सवाल को ही बनाइए तो वी, उसके बाद सेल है तो सेल, हेल्प दिया है तो हेल्प, उसके बाद यू है तो यू, यहाँ तक दे दिए। उसके बाद यहाँ से स्टार्ट करके ये पूरा लिख देना है, ठीक है। तो चलिए मैंने आपको दूसरे पेज में लिखा है सवाल को, जैसे मैंने आपको बताया। इस यू के बाद पहले ये लिखेंगे, उसके बाद यहाँ से यहाँ लिखेंगे कॉमा के साथ, उसके बाद in case nobody comes to help you को पूरा उतार देना है यहाँ से, ठीक है। तो मैंने उतार करके पहले से ही रखा है, चलो दिखाते हैं आप लोगों को। तो देखिए दोस्तों ये है सवाल, चौथा सवाल का मैंने सवाल बना लिया, पहले सीधा कर लिया, अब इसको बनाएंगे। दे है तो यहाँ लिखेंगे दोस्तों दे, सेड टू को बदल देना है हमेशा टोल्ड, हमेशा टोल्ड, सेड का सेड नहीं रखना है। सिर्फ सेड वाले में अगर टू नहीं लगा हो तो सेड वाले में सिर्फ सेड रखेंगे या टोल्ड रखेंगे, दोनों चल सकता है। लेकिन अगर सेड टू हो तो हमेशा टोल्ड होगा। सीता है तो यहाँ सीता का सीता, कॉमा के बदले आपको दैट लगा देना है। वी होता है फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार जो एकदम शुरू में है, तो दोस्तों वी है शुरू वाला तो दे भी तो शुरू वाला होता है। अगर सेड टू वाला हो तो दे वी के साथ सेल लगा है तो दे के साथ विल लगेगा, लेकिन सेड वाले रूप में विल का उड हो जाता है, तो आपको यहाँ पे उड लगा देना है। हेल्प है तो हेल्प, यहाँ पे भी वन है तो भी टू नहीं करना है। कब करेंगे भी वन को भी टू? जब उससे ठीक पहले सब्जेक्ट होना चाहिए। हेल्प से ठीक पहले सब्जेक्ट नहीं है दोस्तों, ये सेल विल जो है आपका हेल्पिंग वर्ब है, इसीलिए हेल्प है तो हेल्प ही रहेगा। अब यहाँ पे यू है, यू सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार कॉमा से पहले जो होता है वह ऑब्जेक्ट, यानी कि सीता एक लड़की है, और यहाँ पे यू शुरू वाला है दोस्तों कि लास्ट वाला, लास्ट वाला है, क्योंकि यू के साथ is are am was were नहीं आया है, तो यहाँ पे यू है लास्ट वाला। तो दोस्तों सीता ऑब्जेक्ट में है, यू सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार, तो सीता के लिए सी और सी का लास्ट वाला हर होता है, तो मैंने यहाँ पे हर रख दिया। उसके बाद इन केस नोबडी, तो यहाँ लिखेंगे इन केस नोबडी, ये सब चेंज नहीं करना है, कम्स टू हेल्प। अब यहाँ पे यू सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार फिर से वही हर हो जाएगा, क्योंकि you last वाला है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर बढ़ते हैं।
दोस्तों क्वेश्चन नंबर फाइव भी फोर की तरह है। पहले हमको इस क्वेश्चन को सरिया लेना है, यानी कि सीधा कर लेना है। ये तो पहले से ही सीधा नहीं है क्योंकि सेड वाला पहले होना चाहिए, तो पहले हम इसको सीधा कर लेंगे। सी सेड कॉमा, ये पूरा उतार दीजिए, I can never forget you. ठीक है, अब हम बनाएंगे इसको। तो दोस्तों सी सेड को सेड रखिए या टोल्ड रखिए, दोनों चलेगा। तो सी सेड मैं रखता हूँ, कॉमा के बदले that, I first person subject के अनुसार दोस्तों सी कैन है, सेड वाला रूप है तो कैन का हो जाएगा could, C O U L D, never का होगा नेवर, फॉरगेट है तो दोस्तों फॉरगेट। अब you second person object के अनुसार, तो ऑब्जेक्ट तो है ही नहीं, तो मैंने क्या कहा आपको ऑब्जेक्ट रखना है दैट से पहले बनाते समय, सवाल में ही रखना है, बनाते समय रखना है, तो यू ही रखना है और यू का लास्ट वाला यू ही होता है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट आंसर हो गया। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स कुछ इस प्रकार से है दोस्तों, ओके अगर हो शब्द में तो ओके को लोप कर दीजिए, ओके मतलब कुछ नहीं है, ठीक है। और he said है तो पहले हमको he said लिख लेना है, अगर समझ में आ जाए तो डायरेक्ट भी बना सकते हैं, नहीं तो सीधा सवाल कर लेना है। He said comma, okay हटा दीजिए, I will come again tomorrow, ठीक है, सीधा कर लिया मैंने सवाल को। अब बनाते हैं इसको। He said है तो दोस्तों सेड सेड रहने दीजिए या फिर टोल्ड भी कर सकते हैं। और दोस्तों कॉमा के बदले that, I first person subject के अनुसार यहाँ पे हो जाएगा ही, सेड वाला रूप है तो विल का वुड हो जाएगा। आई के साथ अगर विल लगा है तो दोस्तों सोचिए ही के साथ सेल लगेगा और सेल का बन जाएगा यहाँ पे शुड. क्या बन जाएगा? Should, S H O U L D, should. Come है तो यहाँ पे कम, अगेन का अगेन, टुमारो है तो यहाँ पे टुमारो रख दीजिए, हो गया आंसर। ठीक है, उम्मीद करता हूँ कि क्वेश्चन नंबर सिक्स भी आपको शानदार तरीका से समझ में आ गया होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवन कुछ इस प्रकार से है। देखिए इस तरह के सवाल में आपको नाम, किसी का नाम मिलेगा कहीं पे भी कॉमा के बीच में, इस तरह का कॉमा के अंदर में मिलेगा, मोहन है, श्याम है, राम, कुछ भी मिल सकता है। तो ये आपको ऑब्जेक्ट समझ लेना है। तो यहाँ पे हो जाएगा द टीचर, सेड का बना देना है यहाँ पे टोल्ड, क्योंकि ऑब्जेक्ट है दोस्तों तो टोल्ड होगा, क्योंकि खास नाम कहीं ना कहीं आपको मिलेगा। तो टोल्ड के ठीक बाद आपको रखना है मोहन। क्या रखना है? मोहन। मोहन के बाद दोस्तों अगर ये हट जाए, मोहन को भूल जाइए तो कॉमा मिलता है, तो कॉमा के बदले यहाँ पे दैट होगा। लेकिन जब भी आपको डब्ल्यू एच वर्ड मिले कॉमा के ठीक बाद तो दैट नहीं लगाना है, वहाँ पे आपको वाट का वाट ही हो जाएगा, यानी डब्ल्यू एच फैमिली का जो भी होगा वही रह जाएगा, ठीक है। तो यहाँ मैंने डब्ल्यू एच वर्ड ही रख दिया। अब यहाँ यू है सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार, ऑब्जेक्ट में मोहन है, यानी कॉमा के बदले यहाँ कॉमा हट गया, कॉमा के बदले कुछ नहीं दिए। क्यों नहीं दिए? क्योंकि डब्ल्यू एच वर्ड से शुरू है कॉमा के ठीक बाद। अगर डब्ल्यू एच वर्ड से शुरू हो तो वहाँ कॉमा के बदले दैट का उपयोग नहीं करेंगे, नहीं तो गलत हो जाएगा। तो ऑब्जेक्ट आपका टोल्ड के ठीक बाद जो है वो होता है, या फिर दैट से पहले। तो यहाँ दैट तो आया ही नहीं, तो टोल्ड के ठीक बाद ऑब्जेक्ट आपका मोहन हो गया। तो यू सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार यानी मोहन एक लड़का है, तो यहाँ पे आप यूज करेंगे ही, क्योंकि यू शुरू वाला है दोस्तों। और डू का बन जाएगा डिड, क्योंकि सेड वाला रूप है, और सेड वाले रूप में इज का वाज बन जाता है। नॉट है तो नॉट और गुड है तो गुड लगा दीजिए, और ये आपका आंसर हो गया। तो उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन नंबर सेवन आपको शानदार तरीका से समझ में आ गया होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर एट की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर एट कुछ इस प्रकार से है, ही है तो यहाँ पे ही सेड का आप दोस्तों आप सवाल में देख लीजिएगा क्या यू है, क्योंकि यहाँ पे ये नाम तो नहीं है, तो ये ओके मिले या फिर वेल मिले, प्लीज़ मिले, काइंडली मिले, तो उसमें से सवाल में से हटा देते हैं उसको, तो ये वेल हट जाएगा। तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट तो है ही नहीं, तो क्या करेंगे, यू अगर है तो अपने मन से सेड के बाद जो है आपको ऑब्जेक्ट बना देना है। तो सेड का आप यहाँ पे टोल्ड करना है जब ऑब्जेक्ट रखेंगे तो, तो यहाँ पे यू रख लेना है क्योंकि इसमें ऑब्जेक्ट नहीं है, और कहीं ना कहीं आपका यू जो है सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार काम आएगा, तो अभी ही रख लेना है अगर आप समझदार हो गए हैं तो, ठीक है। उसके बाद कॉमा मिलता है तो आपको यहाँ पे दैट वेल तो हटा देंगे, इसका कोई मतलब नहीं। और आई फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार ही है, तो यहाँ पे ही, अगर आई के साथ सेल लगा है तो ही के साथ विल लगेगा, और विल का सेड वाले रूप में या टोल्ड वाले रूप में वुड हो जाता है, W O U L D would. Punish है तो दोस्तों पनिश का यहाँ पे punish, you second person object के अनुसार यू का यहाँ पे यू होगा, क्योंकि यहाँ पे यू अगर रहे तो यू का यू ही होगा, योर है तो योर ही होगा, क्योंकि यू जैसा रहता है वैसा ही रहता है। और टुडे का यहाँ पे आपको इस सवाल में दैट डे बना देना है। अब कहेंगे यहाँ पे ये क्या आ गया, तो दोस्तों टुडे का दैट डे होता है, ये आपको याद रखना है, मैंने आप लोगों को बता रखा है दोस्तों, नहीं अगर समझे तो यहाँ ही समझ लीजिए, टुडे का दैट डे होता है। जब भी आपको टुडे मिले तो दैट डे लगा देना है, ये आपका आंसर क्लियर कंप्लीट हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर बढ़ते हैं बगैर देरी किए हुए। क्वेश्चन नंबर नाइन कुछ इस प्रकार से है दोस्तों, सी, अब देखिए राधा, कॉमा के अंदर राधा है, यानी कि ये आपका ऑब्जेक्ट है, तो सेड वाले रूप को बना देना है टोल्ड, और राधा है तो राधा ठीक है। उसके बाद कॉमा मिलता है, तो दोस्तों कॉमा को बना देना है आपको that. You second person object के अनुसार ऑब्जेक्ट टोल्ड के बाद और दैट से पहले होता है। ऑब्जेक्ट यानी कि सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार ऑब्जेक्ट में राधा और यू है शुरू वाला, तो दोस्तों राधा एक लड़की है तो सी ले लेंगे और सी का शुरू वाला सी होता है। यू के साथ विल लगा तो सी के साथ भी विल लगेगा और विल का बनेगा सेड वाले रूप में वुड। क्या बनेगा? Would, W O U L D, would. Be है तो बी। अवार्डेड का अवार्डेड, इसमें कुछ चेंज नहीं करना है दोस्तों। उसके बाद फॉर है तो फॉर, फॉर के बाद द है तो द, ब्रेवरी के बाद ब्रेवरी है ब्रेवरी। अब यहाँ पे यू सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार ऑब्जेक्ट में एक राधा लड़की है, यू शुरू वाला है तो दोस्तों लड़की के लिए यहाँ पे सी, ठीक है। यू के साथ हैव लगा है तो हैव को हैड बना देना है, अभी ये याद रख लीजिए, हैव को हैड बनाना है, ठीक है। सोन टुडे, सोन का हो जाएगा सोन और टुडे का बना देना है दैट डे, ठीक है, टुडे का दैट डे। तो उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन नंबर नाइन भी आपको समझ में आ गया होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन कुछ इस प्रकार से है, बहुत ही आसान है। यहाँ राधा नाम की एक लड़की है जो कॉमा के अंदर में है, तो यहाँ ये आपका ऑब्जेक्ट हो गया, तो सेड वाले रूप को आपको टोल्ड बना देना है और यहाँ पे फिर से राधा रखना है, कॉमा के बदले आपको that. You second person object के अनुसार राधा एक लड़की है तो यहाँ पे सी और यू के साथ आर लगा है तो सी के साथ इज लगेगा, तो यहाँ पे वाज हो जाएगा क्योंकि आर का वेयर और इज का वाज होता है। माई फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार, सब्जेक्ट मतलब शुरू वाला और ये आपका ही है, तो दोस्तों माई बीच वाला, तो ही का बीच वाला रखना है, यहाँ पे हिज लाइफ हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि क्वेश्चन नंबर वन से लेकर के टेन तक आपको समझ में आ गया होगा। अगर दोस्तों आप लोग खुद भी ग्यारह से लेकर के पंद्रह तक बना सकते हैं, फिर भी मैं अगर आप लोगों को कोई ग्यारह से पंद्रह तक में दिक्कत होता है तो दोस्तों मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को ग्यारह से लेकर के पंद्रह तक जरूर बनाऊंगा और उसमें सेवेंटी नाइन भी दोस्तों मैं क्लियर कर दूंगा, कंप्लीट कर दूंगा, फिनिश्ड कर दूंगा, ठीक है, समाप्त कर दूंगा, जिससे कि किसी भी तरह का किसी भी तरह का 78 और 79 में आपको दिक्कत ना हो। तो बस आप लोगों को 11 से 15 आप ले आप लोगों के लिए होमवर्क हो गया, खुद से भी बना सकते हैं। अगर नहीं बनता है तो आप लोगों को मेरे वीडियो का इंतज़ार करना पड़ेगा। नेक्स्ट पार्ट में मैं आप लोगों को 11 से लेकर के 15 तक बताऊंगा और उसमें 79 का भी मैं कंप्लीट कर दूंगा, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और ये वीडियो कैसा लगा, समझ में आया या नहीं आया तो कमेंट करके आप हमें ज़रूर बताइएगा। और आपका कोई टॉपिक रहता है मैथ, साइंस और इंग्लिश से रिलेटेड तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, उस टॉपिक पे मैं आपका वीडियो लेकर के आऊँगा, सल्यूशन लेकर के आऊँगा। तो उम्मीद करता हूँ मेरी सारी जानकारी आप लोगों को समझ में आ गया होगा। वीडियो पसंद आया तो एक बार फिर से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।